कैप्टन अंशुमन सिंग ने असाधारन बहादुरी एबं त्याग का पर्चे देते हुए देशित में अपना सर्वुच परिदान दिया सम्मान ग्रहन करेंगी उनकी धरमपत्नी स्रीमती स्पृती एबं माता स्रीमती मन्जु सिंग बंकर में आग लगी और उन्होंने देखा कि जब बंकर में आग लगा है तो वो अपने बंकर से बाहर आये थे उनका बंकर तीसरी और चोथे अंबर पे था और उन्होंने पांच जमानों को बचाया तो जैसे उनका जो बंकर था भी वो जलने की कगार पे था तो वो एक कल्कुलेटेड रिस्क लिए और उसमें कूद पड़े अपने उस दवाओं के लिए और लेकिन उनका जो कल्कुलेशन था उसाइट परफेक्ट नहीं निकला होगा मैं तो इससे जादे नहीं बता सकता तो लेकिन वो बाहर नहीं निकल पाए और फिर सुबह हमारी बहु का फोन आया उनको वहां से एक उनके इपैस्मेंट थे उपर ही तो उनका फोन आया कि वहां पर आग लगी लगब ग्यारा बजे कि अब वो नहीं रहे तो मैंने पुछा कि शैसा मुझे तकलीप तो बहुत हुआ बलकुल एक अशाधारा बोज था कंदे पर बिलकुल बिस्वास नहीं हुआ पत्नी हमारी बगल में बैठी थे तो उनका कि अब वो नहीं रहे इनको तब तक बिश्वास नहीं हो रहा तो लें मैं आप जूद बोल रहा हुआ तो शैवा मेरे बैठे को तो जब से मेरे बैठे की साहधात हुई है उसके अंतिम संसकार में भी लगए 50,000 से जादे लोग थे और राजिश शरकार का या केंदर सरकार का जो शैयोग था या लोकल जनता का जो शैयोग है वो बड़ा ही आधरणी और रेस्पेक्टफूल है हमेशा और केत्री चक्र मिलने के बाद भी जो गोर्मेंट का सायोग है और जो लोगों का है क्योंकि मेरे जिले में किरती चक्र पाने वाले वो पहले बगती है तो जहां तक बात सम्मान की है तो लोग बहुत ही इज़त दे रहे हैं और मैं यह महसूस कर रहा हूँ कि आप पूरा देज, शेना और सब हमारे साथ खड़े हैं जब आखरी बार आप लोगों की बात हुई थी, क्या बात हुई थी एक रात पहले आपकी बात जो जोबन से हो रही थी और क्या कुछ सेना से उसके बाद, सेना ने क्या आपको बताया था उस हाथ से के बाद 18 जुलाई 2023 की रात में करीब पौने 10 बजे उन्होंने हमको एक मैसेज ड्रॉप किया और वाटसेप पर उनका फोन आया, उनके बैसमेट हैं एक फिवो टगर और उनकी वाइफ हैं तमना और दोनों आर्मी में डाक्टर हैं तो कहीं सेलिंग पे जा रहे थे तो उन्होंने कहा कि डैडी चुकि मैं अंसुमन का ITR मैं ही फाइल करता था और उनके एक दो दोस्तों का भी करता था तो अपने साथ साथ तो उन्होंने कहा कि डैडी इन का आज भी भोर के और इसकी वाइब का आज ही ITR अफाइल कर दीजिए जुलाई का महीना है क्योंकि यह कहीं सेलिंग में जा रहे हैं तो उन्हें उनके फॉर्म 16 और उनके जो पेसलिप्स हैं और बाकी चीजें डेटा हमको प्रोवाइड करते रहे हैं मैं लैपटाप पे उनका ITR भरता रहा और वो हमें जितनी डेटा जरूरत की थी जैसे कि उनसे आधार से लिंग्ट जो नंबर थे उन पे जो OTP के आना या उनके फादर का या उनकी पाशवर्ड या और वे कुछ डेटा में अप्ग्रेड करने की चीजें थी या किस-क्सकलास में कितने फैसे और का सब उसमें रहे हैं लगद्वानित के सी आमHHHH पर दिशे भी हुई और लेडी उतो ममी के साथ बात करी रहे थे एक मुबाइल पर और एक मुबाइल के साथ वो उनके साथ कनेक्टर थे जो वाट्शेप पर और सारे मैं जब लेप्टाप पे भर रहा था तो हम वह स्पीकर आन करकर रखे थे और सारी बातें वो बताये जा किसकते हैं द्यद्धी के आज पास में जैसा लोग वेल साथ सर्कोडब से आग लगी और उनके ब्ल्क हर कमें आग लगी और उन्हों ने देखा यदर बंकर में आग लगा है तो पने बंकर से बाहर अंका बंकार तीसरी चोथे नमर पे था और उन्होंने पांच जवानों को बचाया और बचाने के बाद उन्होंने देखा कि वो थोड़े से smoke में इनहील कर लिये थे और थोड़े बहुत बर्न हुई थी उनकी जो जवान थे तो उन्होंने उनको ये सोचा होगा कि उनको हमारे critical जो इकोप के लिए और लेकिन उनका जो कल्कुलेशन था उसाइट परफेक्ट नहीं निकला होगा अब मैं तो इस से जादे नहीं बता सकता तो लेकिन वह बाहर नहीं निकल पाए और फिर सुबह हमारी बहु का फोन आया उनको वहां से एक उनके बैचमेट थे ऊपर ही तो उनका फोन कि वहां पर आग लगी है लेकिन उस कुछ क्लारिफाई चीजे नहीं हो रही थी तो मुबायल वहां चल नहीं रहे थे इनका नमबर लग नहीं रहा था तो मैंने आर्मी के एक सेंज में फोन किया पूने में और यहां लखनों में भी वहां से जो जानकारी हमें इकठा कर प अजये कि अब नहीं रहे तो मैंने पूछा कि शह सा मुझे तकलीप तो बहुत हुआ बेलकुल एक अशाधारा बोज था कंधे पे बिलकुल बिश्वास नहीं हुआ पत्नी हमारी बगल में बैठी थी तो हमने कहा कि अब नहीं रहे इनको तब-तक भिश्वास नहीं हो रहा तो मैंने उन से कहा कि ये बताई है कि मेरा बीरों की तरह से शहीद हुआ या कायरों की तरह से तो मुझे बताएगा एक नहीं आपका बेटा बहुत बीर था बहादरों की तरह से चार-पाश जिंदगियों को बचाने के बाद अपने जीवन को बलिदान दिया है तो मैंने कहा था कि कोई बात नहीं, मैं जो खो चुका वो वापस तो नहीं आएगा, लेकिन मुझे फखर है कि मैंने जो डाक्टर समझ कि डाक्टर बनाया था, कि लोगों के जिंदगी बचाएगा तो अपने मौथ के अंतिम सफर में भी, जीवन के अंतिम सफर में भी, वो के जिंदगी को बचाते हुए गया और वो एक बहादूर था, बीर था, कायर नहीं था. अधाई देने के लिए कि आपके पत्र को किर्थी चक मिला है, चुकि वो हमारे यहां के सांसद भी हैं, और मुझे शौभाग से दो बार उन से मिलने का आउसर भी मिला है, मैं जब भी मानी रक्षामंतरी जी से मिला तो मुझे ऐसा महसूस नहीं है कि मैं भारत के रक्षाम किया, और ऐसा लगा कि मैं किसी निता के पास नहीं बल्कि अपने बड़े भाई के पास आया हूँ, तो उनका पहला काल आया था, और शहादत के बाद भी उनका काल हमारे पास आया था, और तमाम और गोर्मेंट आफिसियल्स के जिसमें चिफ आफ स्टाफ के और जो आन फ भी लोग थे, जिनके पास नंबर थे, सब ने अपना ये किया, जब हम अभी गए हैं यहां पे रास्टपती भौन में, तो मेरी रक्षामंदरी से फिर मुलाकात हुई और आर्मी के तमाम बड़े-बड़े जो अधिकारी हैं, चीडियस या वाई सीफ आफ आर्मी स्टाफ इन्होंने सबने बहुत इज़त से और बड़े एक डिकुरम को मेंटेन करते हुए एक इज़त के साथ हमें वो पूरी इज़त बखसी जो की एक करती चक्र बिजयता के परिवार को मिलनी चाहिए या जो होता होगा, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मुझे उमीद से जादे और हर कदम पे सरकार हमारे शाद खड़ी थी बाते रखता है, कुछ वो अपनी बाते रखते हैं, तो कुछ डिस्कुशन चली, अपनी दर्द भी मैं बताई, यह सब चलता रहा, बाकि कुछ थोड़ा बहुर डिस्कुशन ऐसे नार्मली बात सीथ होती रही तो किती देर बात हुई होगी रहुल गांदी से कल, आप लोकि अपने अपने लिए किये जादा, पर कुछ बाते होने लगी तो ऐसे बात निकलने लगी तो बात चली आचा कल आपने एक बेयान दिया था अगनिवीर को लेके कि जो अगनिवीर योजना है उसमें सभी को एक समान जो है, जितने भी सोल्जर से सब को एक समान मिलना चाहिए, किस तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए, तो क्या ऐसे भी कोई जिक्र आप लोग ने राहुल गा जाते हैं, तो सबजी ले लेते हैं, फिर हम बोलते हैं कि थोड़ी हरी मिर्ची डाल दो, तो वो मैं फ़ोजी की बीबी कैंटीन जो फैदा हम उठाए, मेडिकल फैदा उठाए, तो वो थोड़ा दिमाग में था, तो मैं वही बोली कि वो उनको भी मिलना चाहिए, बाकी अपने हिंदुस्तान के नागरिक के तोर पे अपना फाइंट रखी, जो कि थोड़ा लाइट हो गया है वो तो क्या आप मतलब ये मानती हैं कि अगनी वीर के तहट जिन लोगों का सेलेक्शन होता है, उनको एक सम्मान ही, जो है सारा कुछ मिलना चाहिए, सब एक बराबर होना चाहिए, आर्मी में उनके लिए, दो तरह की चीज़े नहीं होनी चाहिए तो उस पर ही मैं बात की, बाकी मुझे उससे ज्यादा मुझे जनकारी भी नहीं है, एक हाउस वाई भी हूँ, इतना नौलेज नहीं रखती मैं, तो होना चाहिए एक ही जैसे, अपनी रायद, आपनी रायद, आपकी क्या राय है, क्योंकि आपने भी आर्मी में लंबा समय पिताया, जी आपने अपने एक सब्द का था, राहूल गांदी जी से, तो चुकी हुआ ये कि मेरा बेटा 19 मर्स 2020 को कमिशन लिया था, और उसकी सहादत हुई है 19 जुलाई 2023 को, लगबख साढ़े तीन साल की सर्विस में वो सहीद हो गया, तो जैसे राहूल गांदी जी से बात हो रहे थी कि कब कमिशन लिया, कितने दिन सर्विस रहा, कैसे आपका परिवार, कहां, कैसे ये नर्मल बाते थी, तो उसमें जब साढ़े तीन साल सब्दाया था, उन्होंने बर्बस एक बात हुआ कि चार शाल में तो देखी अगनी बीर भी, तो आपनों को क्या क्या तो उसमें ये बाते निकल के मतलब थोड़ी सी जबाई थी कि जो आज मेरे बैटे साढ़े तीन साल में है, जो पे परक्स और जो प्रिवलेज और जो फैसलिटीज एक रेगुलर आर्मी के तोर पे उसको मिला, मैं जितना समझता हूँ कि साइद कदाचित कोई अगनी बीर को इतना नहीं मिलता, जितना की एक रेगुलर आर्मी को मिला, तो ये डिस्क्रिमिनेशन जो महसूस्त हुआ, वहाँ थोड़ी सी थी, उन्होंने फिर उसके बाद डिस्कोर्स बात का बदल गया, कि मैंने भी खोया अपने पिता को, अपने दादी को, आपने भी अपने पर अधिकारिक तोर पर शायद कुछ कहने की हसीत नहीं रखता है, मेरी शलाहिएत भी नहीं है, लेकिन बिंगे एक सफोजी, मैं इस पर अपनी उपीनियन रख सकता हूं, हूँ सकता है कि उपीनियन गलत हो, मैं नहीं कहता कि ऑपीनियन एकसेप्टेबल है, क्योंकि आज क कि तारीख में जो हमारी जो आधरणी ये शेना है उसके एक अपनी लिगेसी है और जो एकुपमेंट्स हैं और जो बहुत से जो कि लगबग शुरू के बेसिक ट्रेनिंग को छोड़ दें तो डेड़ साल दो साल लग जाता है उसको एक ट्रेंड सोल्डर बनके वो योगयता हासिल करने में कि वो एक बेर मिनिममम क्वालिटी के साथ जा करके और उस एकुपमेंट को हैंडल करता है फिर उसके बाद वो सिनियर्टी वाइज अपने क्लास वन क्लास टू यह सारे कोर्सिस करता है और और उसमें टेकनिकल जो है इनहेंसमेंट अपनी करता है कंपिटेंसी में तो अगर चार साल में वो दो शाल धाई साल ट्रेनिंग करेगा तो उसका जो काम करने का होगा जो हमने उस पर खर्च कि या कितने दिन उसे काम लेना है दो डाई साल तीन साल हमने शिखाया तो एक ही साल उसे गौर्मेंट ले पाएगी पहला यह दूसरा यह कि मालने जिए कि अगर वो इनकंपिटेंट हैं तो जो ट्रेंड लोग हैं उनके उपर वो बर्डेन इंपोज होगा जाहिरली सी बात है क तो जब काम नहीं कर पाएगा तो काम तो होना है फोज का और फोज 100% काम करेगी जो भी फोज में है फोज एक ऐसी ट्रेडिशन है कि आप अगर ड्यूटी पर खड़े हैं आपको रिलीव नहीं किया जाएगा तो आप उस पोस्ट को नहीं छोड़ सकते है जब तक आपका आप जगाने भी नहीं जा सकते हैं तो जो बंदा वहाँ पे है कोई भी हो अफसर्श हो जवान हो जिश्य हो जो भी है वो अपने कर्म को अपने करदबी कोई छोड़ के नहीं आ सकते हैं तो काम तो उसको करना है हो चार आदमी का काम करेगा तो competency और in competency कर में अगर आप तो इसके इस पैन को अगर एक्स्टेंड कर दिया जाए कि थोड़ा हो जा तो जो हम उस पे इन्वेस्ट कर रहे हैं उसको ट्रेंड करने में उसको हम फिर रेशी प्रोकल सिस्टम में हम वापस भी ले सकते हैं दूसरा वो एक ड्रिल की ड्लू टी की वेपन की और तमाम ट्रे देते हैं तो उनको बिदाउट ट्रेनिंग आप अकॉमडेट कर सकते हैं बाद में उनको आई पी सी की और शीर पी सी की थोड़ी सी पढ़ाई करा सकते हैं लेकिन जो बेसिक सिखलाई है उनकी वेपन चलाने की ड्रिल की यह तो उनके पास अलेडिया और डिस्सिप्लिन सो जा रहे हैं वो पेरामिलिटरी फोर्स मों भी अकॉमडेट हो सकते हैं तो मैं जो अपनी थोड़ी सी समझदारी से समझता हूं कि यह डिबेटेबल इशू है और इस पे शरकार के बड़े-बड़े लोग है और पब्लिक डुमेन में बाते हैं और चल भी रहा है तो कुछ सब्सक्राइब कोई कोई बाते हैं तो क्या चाहते हैं कि किसी तरह का चेंज इस होना चाहिए आपके हसाब से देखिए भेदभाव करने का गौर्मेंट का कोई इरादा किसी के साथ नहीं है, कि कोई भेदभाव, अब सर्स भी सेवे नियर्स के बाद आते हैं तो उनको कोई पेंसन नहीं मिलती है, तो देखिए बिश्व के और भी देशों में हैं, लोग चार-चार साल, पांच-पांच साल करते हैं, मेनेटरी सर्विश करते हैं, इसराइल है, चाइने हैं जहां तक कुछ और भी कंट्रीज हैं, तो हमारे यहाँ हैं और उसमें 25% लोग तो आल लेडी इंटेक में रह रहे ह तो दोनों तरह से हम उसका जितना हम निवेस कर रहे हैं, उसके मतलब प्रपोश्चन में हम वापस ले सकते हैं, देश उससे बहुत जादे बेनिफिट ले सकता है, और उसको भी जो एक अगनी बीर के तौर पर चार साल के लिए गया, उसको लगेगा कि नहीं मेरी लाइफ यहां है, और मुझे मेरे पीछे भी लोग देखने वाले हैं, तो अपना 100% अपना सरवोत्तम देगा और जो उसको सिखलाई दी गई है, और वो निसीत रूप से अपना शकाम करेगा, तो यह मतले मानते हैं कि बेदभाव नहीं है, लेकिन एक जो सर्विस पीरिट है, उसक सकता, लेकिन कोई 42-43,000 या 45,000 के आसपास में अगनी बीर से, पर यह और तीन साल तो उसमें कुछ हुआ नहीं, तो जो यह बीच में, टित तो टेल रेशियो में थोड़े से जो कम हुए है, तो वार डाक्ट राइन के हिसाब से लड़ाई, वन रेशियो नाइन के हिसाब स लेकिन अल्टिमेटली इंफेंट्री और इसकी आप कमी को पूरा नहीं कर सकते है, तो यह इधियास साक्षी है इस बात का, तो अगर इसमें इंटेक की परशंटेज कुछ बढ़ जाए और थोड़ी सी टेनोर बढ़ जाए, तो यह बेनिफिसरी होगा देश के लिए भी, और मैं जितना समझ सकते हूं, एक्सपाव जी के नाते, तो यह बेतर बिकल्फ हो सकता है, बैठे हैं, बात्सियत कर रहे होगा, इस पर जरूर कुछ न कुछ अच्छाई होगा. अच्छा, आपने भी जखर किया, आपने बेटे का, पताया कि यहाँ पे मूर्तिय भी लगनी जा रही है, क्या प्लानिंग है, कीरती चक्र अवाडी है, किस तरह से लखनाओ और उत्रपदेश की अच्छाण अच्छाण बनेंगे? देखिए, माननी योगी जी का जो शहयोग रहा है, हमारे परिवार के साथ बहुत आला दर्जे का रहा है, मैंने जो कहा था, तो उनकी सहादत के दिन ही 50 लाख रूपे यूपी सरकार ने जो एनाउंस किया था, वो 50 लाख रूपे उनकी डेट बोडी पहुँचने से पहले जो एक सड़क का नामकरण का उन्होंने घोसड़ा किया था, वो हमारे गाउंस से वोता हुए, एक 9 किलोमेटर की सड़क है, अन्य जिला मार गया है, उसका भी नामकरण अक्टूबर में मानी राजिपाल महुदे के अच्चूचना से हो गया, नामकरण भी हो गया, हमारे गाउं में प्रात्मिक स्वास के अंदर है, उसका भी नामकरण करने के लिए योगी जी ने आदेशित कर दिया है, और वो हमारे जो अस्थानी ये सांसथ थे, मानी रविंद्र कुशाहा जी और विजय लक्षमी गोतम जी, जो मंतरी हैं, राजी मंतरी हैं देश के, वो भी एक तरह से ये कहें कि आदेशित किया कि नहीं ये किया जाए, और फिर अभी मेरी बात हुई थी जो यहां की महापावर हैं, और जो इंदरजीत सिंग जी हैं, यहां के कमिस्नर है नगरेग, तो उन्होंने आल लेडीज चीफ इंजिनियर को लगा रखा है, और वो पी ड़ लुडी से कॉडिनेट करके और ये बुद्धेश्वर चौराहे पे यहां पे एक बस्ट लगाने का चलना है, बस्ट बन गया यहीं बारावंकी में, अब वो लगाना है, तो बाकी चीजें चल नहीं हैं.